नमस्कार, मैं दीपाली आप सभी का स्वागत दीपाली एस्ट्रो में करती हूँ और देखते हैं ये नया साल 2022 हमारे लिए कैसा जाने वाला है। चार चार महीने पे देखेंगे कि क्या परिस्थितियां हमारे लिए ढल रही हैं। बात करते हैं कन्या राशि वालों के लिए। कन्या राशि वालों, आज से अगर मैं आपके शुरुआत के आठ महीने देखूं तो परिस्थितियां आपके लिए फेवरेबल हैं। थोड़ा सा तीन चार महीने रिलेशनशिप में स्थिरता बिठाने में आपको दिक्कत हो सकती है। कम्युनिकेशन को इंटैक्ट रखिए, मिस कम्युनिकेशन नहीं होना चाहिए, मिसअंडरस्टैंडिंग नहीं होनी चाहिए। परिस्थितियों को बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर रख के आगे बढ़ें। रिश्तों में अगर आपको लग रहा है छोटी मोटी गांठ आ गई है जहां पर आपको लगता है कि बातचीत से ये सिचुएशन सुलझ सकती है, तो उस पर आपको अब कार्यरत हो जाना चाहिए। तुरंत आपको उसको अरेस्ट करना चाहिए सिचुएशन, क्योंकि तीन चार महीने आपके इमोशनली चीज़ों को सॉर्ट आउट करने में लग सकते हैं, चाहे आपके निजी संबंधों की बात करूं या ओवरऑल परिवार की परिस्थिति की बात करूं। लेकिन बाय द टाइम आप पांचवें या छठे महीने में आएंगे, आपकी परिस्थिति इतनी अच्छी हो जाएगी कि आप एट पीस या इंटरनल हैप्पीनेस के जोन में रहने लगेंगे। चूंकि आपका मन बाय द मन by the time you reach fifth और सिक्स्थ मंथ शांत हो जाएगा, तब आप बाकी सारी चीज़ों पे फोकस्ड अप्रोच लेकर बढ़ पाएंगे। सो, पांचवा या छठा महीना आपके लिए कार्यक्षेत्र में उन्नति के संदर्भ में या बिजनेस व्यापार में उन्नति के संदर्भ में काफ़ी ज़्यादा लाभदायक या कारगर सिद्ध हो सकता है। साथ ही साथ अगर लंबे समय से चल रहा कोई पारिवारिक ऋण है तो वो भी अब खत्म होता हुआ नजर आएगा। और सिंपल सी बात है, ऋण अगर खत्म होना है तो उसकी एक सिचुएशन ये बन रही है कि आपके इनकम जनरेशन के कहीं ना कहीं और बेहतर या बेटर सोर्सेज जनरेट होकर आ रहे हैं। तो कुल मिलाकर साल के अंत तक आपकी परिस्थिति फाइनेंशियली भी स्ट्रांग हो जाएगी, रिश्तों में स्थिरता तो पहले से बनी हुई है। थोड़ा सा टैक्टफुल होकर इस साल को लेकर चलना है जिससे कि सिचुएशंस आपके फेवर में रहें। साथ ही साथ परिवार को एकजुट होकर चलेंगे तो कहीं ना कहीं आपको भी अच्छा लगेगा और कॉन्फिडेंटली आप भी बेहतर आकलन अपनी परिस्थिति का कर पाएंगे।